गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम चैप्टर सिक्स Physics का आपका जो चैप्टर सिक्स है उसका नाम है प्रत्यावर्ती धारा। हमने पार्ट फर्स्ट में कुछ परिभाषाएँ और कुछ डेरिवेशन हल किया। फिर उसी के आगे हमने हमारी हेडिंग थी प्रत्यावर्ती धारा संबंधित कुछ परिभाषाएँ, ठीक, तो उन्हीं को आज हम ठीक उन्हीं का अध्ययन करना है। तो सबसे पहले हेडिंग है आपको डालना है प्रत्यावर्ती धारा से संबंधित कुछ परिभाषाएँ, ठीक। तो चलिए ठीक है, हम देखेंगे आगे कौन सी हेडिंग पढ़नी है आज हमें। तो हेडिंग है आपको डाल लेना है प्रत्यावर्ती धारा से संबंधित कुछ परिभाषाएँ, सम डिफिनीशन डिफिनीशन ठीक रिलेटेड टू अल्टरनेटिंग करंट, ठीक है। अब क्या पढ़ना है, पहली हेडिंग है आपकी रे आयाम। तो आयाम मतलब एम्पलीट्यूड, ठीक है। आयाम क्या लिखेंगे, आयाम में क्या होता है आयाम, तो देखिए चुंबकीय क्षेत्र में घूमती हुई कुंडली के एक पूरे चक्कर में परिपथ में उत्पन्न प्रत्यावर्ती धारा का मान, ठीक, दो बार अधिकतम मान को धारा का शिखर मान अथवा धारा आयाम कहते हैं, इसे आई नॉट से प्रदर्शित करते हैं, ठीक। तो क्या कह रहे हैं कि चुंबकीय क्षेत्र में घूमती हुई कुंडली के एक पूरे चक्कर में परिपथ में उत्पन्न प्रत्यावर्ती धारा का मान, ठीक, दो बार अधिकतम मान को धारा का शिखर मान अथवा धारा आयाम कहते हैं, इसे आई नॉट से प्रदर्शित करते हैं। फिर हेडिंग है हमारी, अरे आवर्त काल क्या है, टाइम पीरियड का क्या है यहाँ पर। तो देखिए इसके अंदर लिखेंगे कि जितने समय में प्रत्यावर्ती धारा अपना एक चक्कर, ठीक, एक साइकिल पूरा करती है, ठीक, उसे ठीक उसे आवर्तकाल कहते हैं। तो क्या करें, एक चक्कर पूरा करती है उसे आवर्तकाल कहते हैं। तो यदि प्रत्यावर्ती धारा की कोणीय चाल ओमेगा हो, तो ये आवर्तकाल को कैपिटल टी से प्रदर्शित करते हैं। फिर क्या करें कि यदि प्रत्यावर्ती धारा कोणीय चाल ओमेगा हो तो इसका आवर्तकाल, तो आवर्तकाल का सूत्र यहाँ पर दिया है कैपिटल टी बराबर टू पाई अपान ओमेगा, ठीक है। ओमेगा क्या है, कोणीय चाल है, या कह दें इसे कोणीय वेग। टी क्या है, टी आपका आवर्तकाल है, ठीक। फिर देखिए यहाँ पर, ठीक है, आवृत्ति क्या है, तो आवृत्ति क्या होती है, फ्रीक्वेंसी। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, प्रत्यावर्ती धारा एक सेकेंड में जितने चक्कर पूरा करती है उसे प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति कहते हैं, ठीक है। प्रत्यावर्ती धारा एक सेकेंड में जितने चक्कर पूरा करते हैं उसे प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति कहते हैं। इसे स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं। तो यदि प्रत्यावर्ती धारा का आवर्तकाल कैपिटल टी हो तो हमारा फार्मूला क्या हो जाएगा आवृत्ति का, ठीक है, आवृत्ति को स्मॉल एफ से यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। ठीक, तो स्मॉल एफ बराबर वन अपान कैपिटल टी। ठीक, टी क्या है, आवर्तकाल है। तो ये हो गया। आप देखिए इसमें हम लिखेंगे चूंकि टी बराबर टू पाई अपान ओमेगा, तो हमने अभी पढ़ा था आवर्तकाल बराबर टू पाई अपान ओमेगा, तो हमको इसमें रख देना है। तो हमारा क्या हो जाएगा, एफ बराबर one upon two pi upon omega. ठीक है, पहले का चौथे में दूसरे का तीसरे में गुणा करेंगे तो आपका बन जाएगा एफ बराबर ओमेगा अपान टू पाई। ठीक, तो इसको ब्रैकेट में बंद कर लेंगे। फिर देखो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, ठीक, लिखेंगे आवृत्ति का मात्रक। ठीक है, आवृत्ति का मात्रक बताना है, तो आवृत्ति का मात्रक साइकिल प्रति सेकेंड। ठीक है, साइकिल प्रति सेकेंड, ठीक, अथवा हर्ट्ज है। ठीक है, दो मात्रक हैं, एक क्या है साइकिल प्रति सेकेंड और दूसरा क्या है हर्ट्ज। ठीक, घरों में प्रयोग की जाने वाली प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति 50 साइकिल प्रति सेकेंड होती है। ठीक है, जो घरों में प्रयोग की जाती है प्रत्यावर्ती धारा एसी जो प्रयोग की जाती है, एसी की आवृत्ति क्या होती है, 50 साइकिल प्रति सेकेंड होती है। ठीक है, फिर हेडिंग डालना है प्रत्यावर्ती धारा का माध्य अथवा औसत मान तथा वर्ग माध्य मूल मान। ठीक, मीन और average value and root mean square value of alternating current. ठीक, तो क्या है देखिए, माध्य मान मतलब मीन वैल्यू क्या है हमारी, तो मीन वैल्यू है क्या देखेंगे इसके अंदर। ठीक, देखेंगे क्या है, तो हम लिखेंगे प्रत्यावर्ती धारा का मान व दिशा दोनों ही आवर्त रूप से परिवर्तित होते हैं, ठीक, होते रहते हैं। तो यह धारा एक अर्ध साइकिल के दौरान एक दिशा में तथा दूसरी अर्ध साइकिल के दौरान विपरीत दिशा में प्रवाहित होती है। ठीक, अतः एक पूर्ण साइकिल के लिए प्रत्यावर्ती धारा का मान माध्य मान क्या होता है, शून्य होता है। तो हमने आपको चित्र दिखाया था वहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा और प्रत्यावर्ती ठीक वोल्टेज का जो ग्राफ था आपने देखा था, तो उस उसको आपको क्या करना है, यहाँ पर भी उस बना लेना है। तो उसी से समझे हमने यहाँ पर किया है, क्या लिखा है कि प्रत्यावर्ती धारा का मान व दिशा दोनों ही आवर्त रूप से परिवर्तित होते हैं। यह धारा एक अर्ध साइकिल के दौरान एक दिशा में तथा दूसरी अर्ध साइकिल के दौरान विपरीत दिशा में प्रवाहित होती है। ठीक, अतः एक पूर्ण साइकिल के लिए प्रत्यावर्ती धारा का माध्य शून्य होता है। ठीक, शून्य से प्रारंभ होता हुआ था, टी बाई टू से गया था, फिर उसके बाद टी था, फिर टू टी था, है ना। तो इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या है कि प्रत्यावर्ती धारा के अर्ध साइकिल के लिए प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान। ठीक, तो हमें क्या लिखना है, हमें हम लिख इसको हमने यहाँ पर हल किया है, आप इसके पहले एक स्टेप और कर सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं, तो आपका क्या है यहाँ पर अर्ध साइकिल के लिए, ठीक, तो क्या कह रहा है प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान। ठीक, तो माध्य मान है और प्रत्यावर्ती धारा का, तो हम इसको किससे प्रदर्शित करेंगे, हम लिख सकते हैं इसको स्मॉल आई सफिक्स में स्मॉल यम, तो यम से माध्यमान और स्मॉल आई से प्रत्यावर्ती धारा, ठीक। तो स्मॉल आई सफिक्स में यम बराबर, अब देखिए one upon T by two, T by two कहाँ से आया है, इसका यहाँ पर समाकलन किया गया है, तो यहाँ पर तो ये आपका स्टेप आए कहाँ से इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, समाकलन यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक। तो हम इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, इंटीग्रेशन, ठीक, हमने लिया जीरो से टी बाई टू, ठीक। तो जो आपका वहाँ पर आ, स, आ, क्या हुई थी, धारा प्रवाहित हुई थी, तो सबसे पहले जीरो से टी बाई टू की तरफ गई थी, ठीक। तो यहाँ पर हम ले, लेंगे जीरो से टी बाई टू, ठीक। तो धारा कहाँ से कहाँ बह रही थी, जीरो से टी बाई टू की तरफ एक चक्कर में, ठीक। तो क्या कह रहा है, तो हमें लिख सकते हैं स्टेप I am बराबर इंटीग्रेशन जीरो से टी बाई टू, ठीक, into I into D T upon integration zero से T by two into D T, ये स्टेप हम कर सकते हैं, ठीक। हमें टी बाई टू मतलब क्या करना है, देखिए आगे, तो तो यहाँ पर टी बाई टू हम समझेंगे कि कहाँ से आया है, one upon T by two कहाँ से आया है, ठीक। तो देखिए यहाँ पर फिर हम इसको जब हल करेंगे नीचे वाला स्टेप, तो अपान में क्या था जीरो, यहाँ पर हमने इकट्ठे यहाँ पर ये स्टेप कर दिया, इसके पहले आप ये स्टेप कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए यहाँ क्या लिखेंगे, इंटीग्रेशन जीरो से टी बाई टू, ठीक, into one into D T, ठीक है। तो जब वन इंटू डी टी है तो यहाँ पर डी टी के सापेक्ष यहाँ पर वन दिया हुआ है, तो इसका जब हम समाकलन करेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं जीरो से टी बाई टू होगा, तो इसको हम बड़े ब्रैकेट के अंदर स्मॉल टी ब्रैकेट के अंदर टी बाई टू, जीरो से टी बाई टू, ठीक। जब इसको हल करेंगे तो आपका आ जाएगा T by two minus zero, फिर इसको जब हम घटा देंगे तो आ जाएगा टी बाई टू, ठीक है। तो ये जब ऊपर जाएगा अंश में इंटू में तो आपका बन जाएगा क्या, हमारा बन जाएगा स्मॉल आई सफिक्स में यम बराबर ठीक one upon T by two integration zero से T by two into I into D T, ठीक, ये हो जाएगा, ठीक। हमने इस इसको समझा दिया। फिर देखें अब क्या करना है, लिखेंगे नीचे क्या, जहाँ स्मॉल आई धारा का तात्कालिक मान है, ठीक है। तो जहाँ स्मॉल आई क्या है, धारा का तात्कालिक मान है। फिर हम देखिए यहाँ पर सूत्र लिखेंगे, धारा इसको हम कर ही चुके हैं, तो लिखेंगे स्मॉल आई बराबर I naught sine omega T, ठीक है। फिर लिखेंगे जहाँ आई नॉट धारा का शिखर मान है तथा टी बराबर two pi upon omega, capital T बराबर टू पाई अपान ओमेगा, ठीक। तो देखिए अब हमने क्या किया है, ठीक है, अब हमने आ, क्या किया, देखिए आगे हमने लिखा है स्मॉल आई सफिक्स में स्मॉल यम, ठीक है, फिर क्या इक्वल में omega upon two pi integration zero से pi upon omega into I naught sine omega T into D T, ठीक। तो हमने देखिए क्या किया है, ठीक है, हमने कैपिटल टी की जगह टू पाई अपान ओमेगा रखा। जब हमने टू पाई अपान ओमेगा रखा तो यहाँ पर सबसे पहले टी बाई टू की जगह रखा है क्या कैप टी की जगह टू पाई अपान ओमेगा रखा है तो यहाँ पर टू से टू कैंसिल हो जाएगा, पहले का चौथे में गुणा, दूसरे का तीसरे में, ठीक। तो हम जब हल करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, ओमेगा अपान पाई आ जाएगा हल करने पर, ठीक। इसके बाद इंटीग्रेशन जीरो से पाई अपान ओमेगा है तो यहाँ पर भी टी की जगह टू पाई अपान ओमेगा रखेंगे, ठीक है, टू से टू कैंसिल होगा, फिर पहले का चौथे में गुणा होगा, दूसरे का तीसरे में, तो आपका पाई अपान ओमेगा बन गया है, ठीक। तो यहाँ पर तो टू पाई अपान ओमेगा था, ठीक, अपान टू हो जाएगा, टू से टू कैंसिल, तो बचे बचेगा पाई अपान ओमेगा, ठीक। तो ये हो गया, तो इतना समझ में आया। फिर इसके इंटू क्या हुआ, आई की जगह आई का सूत्र रख देंगे, ठीक है। ये आई है क्या, तात्कालिक मान है धारा का, तो हमने लिखा स्मॉल आई की जगह I naught sine omega t into D T हो गया इतना। फिर देखिए इसके बाद, इसके बाद हमने क्या किया, I am बराबर ओमेगा अपान पाई टी इंटू, इंटू क्या किया, आई नॉट, ठीक है, हमने क्या किया है, कॉमन किया है, ठीक है, आई नॉट हमने क्या किया, कॉमन कर लिया है, ठीक। फिर क्या किया हमने, फिर देखिए यहाँ पर हमने क्या किया है, हमने यहाँ पर इसका समाकलन किया। किसका समाकलन किया हमने, I naught sine omega t into D T का समाकलन किया है, ठीक है। तो जब हम समाकलन करेंगे तो यहाँ पर I naught sine omega t into D T का करेंगे, ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा, ठीक है, आपका हो जाएगा, ठीक है, I am बराबर कितना हो जाएगा, ठीक, कितना हो जाएगा, ओमेगा अपान पाई, ठीक है, into D I naught sine omega t, I naught तो कॉमन कर लिया है, केवल sine omega t into D T का होगा, तो sine omega t into D T का जब हम करेंगे तो आपका आ जाएगा कितना, टी ओमेगा टी बराबर, ठीक, बन जाएगा cos minus cos omega t upon omega बन जाएगा जब इसको हल कर लेंगे, ठीक। तो ये समाकलन आपको अगर आता है तो हल कर पाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर हमने बताया आपको क्या कि sine omega t into D T का अवकलन किया गया है। जब इसका अवकलन करेंगे तो आपका बन जाएगा माइनस कॉस ओमेगा टी फिर अपान ओमेगा, ठीक हो जाएगा। फिर इसी से हमने ओमेगा क्या किया है, बाहर निकाल लिया है, आई नॉट आपका बाहर था ही, तो आपका बन गया था ओमेगा अपान पाई, ठीक। इस स्टेप में देखेंगे I am बराबर omega upon pi into I naught upon omega, ठीक, ब्रैकेट के अंदर माइनस कॉस ओमेगा टी, ठीक है, और ब्रैकेट बंद पाई अपान जीरो से पाई अपान ओमेगा, ठीक। तो ये हो गया, समाकलन करने पर इतना आया। इसके बाद देखेंगे क्या हुआ है, ठीक। यहाँ पर आपको सूत्र अगर आ, समझ में अगर नहीं तो सूत्र आप यहाँ पर लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, ठीक है, sine omega t into d t integration zero से पाई अपान ओमेगा, ठीक। तो आपका आपका सूत्र यहाँ पर हो जाएगा समाकलन का, हो जाएगा integration sine n x into d x, ठीक, बराबर minus cos n x upon, ठीक, एन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम integration sine x into d x बराबर minus cos n x upon n करेंगे तो यहाँ पर माइनस कॉस है, साइन का जब हल करेंगे तो माइनस कॉस में चेंज होगा, तो माइनस कॉस, फिर एन यहाँ पर क्या है, ओमेगा टी है आपके जो स्टेप में है, ठीक है, तो साइन ओमेगा टी है इंटू डी टी है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, सूत्र क्या होता है, integration sine n x into d x बराबर minus cos n x upon n, तो हम लिखेंगे माइनस कॉस, ठीक। फिर एन की जगह क्या क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, ओमेगा, यक्स की जगह टी अपान एन की जगह ओमेगा हो जाएगा, ठीक। तो ये सूत्र आपको यहाँ पर यूज कर देना है, अगर ये आपको तैयार है तो यहाँ पर आप हल कर लोगे, ठीक। तो ये हो गया। इसके बाद समझ में आ गया कि कैसे हुआ। इसके बाद देखिए I am बराबर क्या करेंगे, तो I am बराबर क्या करेंगे हम, ओमेगा से ओमेगा यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, minus I naught upon pi, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर। अब देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले आ, क्या हल करेंगे, तो हम लिखेंगे, पहले लेंगे पाई अपान ओमेगा, ठीक है, तो माइनस आपका बाहर कॉमन ही हो गया था, ठीक है, तो नीचे आपका आया था minus I naught upon pi, ठीक, ब्रैकेट के अंदर। अब पाई अपान ओमेगा लेंगे, तो एक बार पाई अपान ओमेगा लेंगे, किसकी जगह रखेंगे, टी की जगह रखेंगे, ठीक है। तो हमने लिखा minus cos d omega into pi upon omega, ठीक है, तो ओमेगा से ओमेगा कैंसिल, तो आपका आपका क्या बचा, कॉस पाई बचेगा, ठीक है, माइनस। इसके बाद अब जीरो लेंगे, तो जीरो टी की जगह रखेंगे तो ये जीरो बन गया पूरा, जीरो गुणा हुआ जीरो बन गया, तो हम लिखें आ, क्या हुआ, टी की जगह, हाँ तो लिखेंगे माइनस कॉस जीरो, ठीक है। तो I am बराबर minus I naught upon pi bracket के अंदर cos pi minus cos zero हो गया। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद देखिए आपको पता है कि पाई बराबर क्या होता है, 180 अंश, पाई का मान होता है 180 अंश कॉस, ठीक, कॉस 180 का मान कितना हो जाएगा, कॉस 180 का मान आपका कितना हो जाएगा, माइनस का वन, ठीक हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे क्या, लिखेंगे I am बराबर, ठीक है, minus I naught upon pi, ठीक, ब्रैकेट के अंदर लिख लेंगे माइनस वन, ठीक है, और कॉस जीरो का मान कितना होता है, कॉस ज़ीरो का मान वन होता है, ठीक है। चिन्ह आपका माइनस का लगा हुआ है तो हम लिखेंगे माइनस वन माइनस वन कर लेंगे। इसके बाद देखेंगे क्या करना है। अब माइनस वन और माइनस वन दिख रहा है तो वन वन जुड़ जाएगा पर चिन्ह वही रहेगा, ठीक है, कोष्टक के अंदर वाला। तो माइनस जो बाहर लगा है वो ल, वो अभी देखेंगे तो माइनस वन वन क्या हो जाएगा, माइनस का टू माइनस का टू और इंटू में माइनस आई नॉट है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और टू आई नॉट आ जाएगा। तो हम लिखेंगे नीचे से अगले स्टेप में I am बराबर two up two into I naught upon pi. फिर I am बराबर, अब देखिए पाई का मान यहाँ पर हमने लिखा है, पाई का मान कितना लिख लिया है, ठीक है, पाई का मान तीन दशमलव एक चार लिख सकते हैं, फिर भाग दिया हमने, ठीक है, टू में भाग दिया है। जब भाग देंगे तो आपका आ जाएगा I am बराबर जीरो दशमलव छः तीन सात टी इंटू आई नॉट. इसको ब्रैकेट में बंद कर लेंगे, ठीक है, कर लेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे वर्ग माध्य मूल मान, ठीक, तो वर्ग माध्य मूल मान पढ़ेंगे। वर्ग माध्य मूल मान क्या है तो देखेंगे क्या है, आ, क्या कह रहा है, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू। तो क्या है, प्रत्यावर्ती धारा की एक पूर्ण साइकिल के लिए धारा के वर्ग आई स्क्वायर के औसत मान के वर्ग मूल को धारा का वर्ग माध्य मूल मान कहते हैं। इसे I R M S से प्रदर्शित करते हैं। ठीक, एक पूर्ण साइकिल के लिए आई स्क्वायर का माध्य मान, ठीक, तो ये भी आपका डेरिवेशन है, इसको भी हल करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, आई स्क्वायर यहाँ पर बार का चिन्ह है, मतलब कि बार बार आया है आई, मतलब आई का मान, तो यहाँ पर इसको हम इस, इस रूप में लिख सकते हैं आई स्क्वायर बार, ठीक, बराबर, ठीक, one upon T integration zero से T I square into D T. ये भी हमने क्या किया है, एक स्टेप कर लेंगे आप, ठीक। तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं हम, ठीक, इंटीग्रेशन ठीक जीरो से टी इंटू आई, ठीक, I square into D T लिखा हुआ है यहाँ पर, one upon T integration zero से T I square D T, ठीक है। तो हम इसको हल करेंगे। तो देखिए इसके बाद क्या हम लिखेंगे, स्मॉल आई बराबर, ठीक, I naught sine omega T, ठीक है, I naught sine omega T, अब यहाँ रख देंगे, ठीक है, आई की जगह, तो आपका क्या बन जाए, और लिखेंगे तथा कैपिटल टी बराबर टू पाई अपान ओमेगा रखने पर, ठीक, रख देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, आई स्क्वायर बार बराबर omega upon two pi, capital T की जगह टू पाई अपान ओमेगा रखेंगे, हल कर लेंगे तो आएगा ओमेगा अपान टू पाई। फिर इंटीग्रेशन जीरो से two pi upon omega, T की जगह रख देंगे टू पाई अपान ओमेगा, ठीक है, आई स्क्वायर, आई की जगह आई का मान, आई का मान रखेंगे तो आई नॉट स्क्वायर हो जाएगा, sine square omega t into d t हो जाएगा। इतना हो गया। इसके बाद देखें क्या करेंगे, अब लिखेंगे आई स्क्वायर बार बराबर ओमेगा अपान टू पाई, हमने आई नॉट स्क्वायर कॉमन कर लिया, बाहर निकाल लिया इंटीग्रेशन के, तो हमने लिखा है omega upon two pi into I naught square integration zero से टू पाई अपान ओमेगा। ठीक, अब देखिए क्या किया हमने, अब अंदर बचा sine square omega t into d t, इतने बचा, ठीक, इतना बचा है तो देखिए इसमें क्या करेंगे, इसमें हम करेंगे समाकलन, और समाकलन करने के लिए हमें चाहिए सूत्र। ठीक, तो हम सूत्र का प्रयोग करेंगे यहाँ पर। ठीक, सूत्र का प्रयोग क्या करेंगे, देखेंगे हम क्या करेंगे, तो हम लिखेंगे, ठीक है, आपका होता है साइन ओमेगा टी, हमने क्या किया है, साइन स्क्वायर ओमेगा टी है तो इसको हमने बनाया है, ठीक है, सूत्र में बना लिया है, तो आपका क्या हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, one minus cos two omega t, ठीक है, इंटू, ठीक, डी टी अपान टू हो जाएगा, जब इसका हम करेंगे समाकलन और सूत्र का प्रयोग करेंगे। ठीक, ठीक है, तो यहाँ पर आपका इतना आएगा। और किसका प्रयोग कैसे हमने किया है, हमको पता है, हमको पता है कि कॉस टू थीटा बराबर क्या होता है, कॉस टू थीटा बराबर होता है one minus two sine square theta होता है। फिर क्या होता है, टू साइन, जब हम इसको पक्षांतर करते हैं, बनाते हैं, तो एक हो बन जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा, ठीक, बराबर one minus cos two theta होता है। ठीक, तो यहाँ पर हमने इसी का यूज किया है, ठीक है, इसका यूज किया है हमने, तो आपका क्या आ जाएगा, देखें अगले स्टेप में क्या आया है। ठीक है, आई स्क्वायर वार बराबर omega upon two pi into I naught square by two. ठीक है, ब्रैकेट के अंदर क्या आया है, t minus sine two omega t upon two omega, ठीक, ब्रैकेट के अंदर जीरो से टू पाई अपान ओमेगा। ठीक, इसको हल किया है हमने, हल करने पर आपका इतना आएगा। ठीक, फिर देखिए इसके बाद क्या किया, ठीक, लिखेंगे आई स्क्वायर वार बराबर, ठीक, omega upon two pi into I naught square by two into two pi upon omega. ठीक है, हो जाएगा, एक बार टू पाई अपान ओमेगा रखेंगे, ठीक है, ठीक है, और एक बार क्या जीरो रखेंगे, तो आपका इतना हो जाएगा। ठीक है, omega upon two pi into I naught square by two, ठीक, टू पाई अपान ठीक है, टू पाई अपान ओमेगा हो जाएगा। फिर इसको हल कर लेंगे तो आपका आ जाएगा टू पाई से टू पाई कैंसिल, ओमेगा से ओमेगा कैंसिल, तो आपका आ जाएगा आई स्क्वायर बार बराबर I naught square by two हो जाएगा। फिर आप लिख सकें, लिख सकते हैं अतः प्रत्यावर्ती धारा का वर्ग माध्य मूल मान I R M S बराबर रूट आई स्क्वायर बार, ठीक बराबर I naught upon root two कर लेंगे, बराबर रूट टू का मान रख लिया एक दशमलव चार चार, फिर देखें हल कर लेंगे, भाग देंगे तो आएगा जीरो दशमलव सात जीरो सात आई नॉट. इसी प्रकार प्रत्यावर्ती वोल्टेज का वर्ग माध्य मूल मान क्या हो जाएगा, वी आर एम एस बराबर V naught upon root two, ठीक बराबर जीरो दशमलव सात जीरो सात we not, हल करके इतना आ जाएगा। ठीक है, तो यहीं से हमारी क्लास आज की समाप्त होती है, इसी आगे हम अध्ययन करेंगे। ठीक, thank thanks class, thanks for watching this video.